नमस्कार, Desh Ki Baat में आप सभी का स्वागत है, अभिनंदन है। उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के भीतर खदबदाहट है, टकराव है, तकरार है। लोकसभा चुनाव के परिणामों के बाद जो दंगल शुरू हुआ उत्तर प्रदेश में, वो लग रहा है कि जैसे दंगल करने वालों को बस किसी एक वजह की जरूरत थी। दंगल के लिए मन तैयार था, मानस बना हुआ था कि अपन को दंगल करना है, एक वजह की तलाश थी। लोकसभा के नतीजों ने वो वजह प्रदान कर दी। अब सबकी अपनी अपनी व्याख्या और अपने अपने तर्क। मुझे लगता है कि इस दंगल का नतीजा चाहे जो भी हो, व्यक्तियों के स्तर पर कोई नफा में रहे, कोई नुकसान में रहे, लेकिन पार्टी के स्तर पर यह तय है कि भारतीय जनता पार्टी को इस तरह की उछल कूद से केवल और केवल नुकसान ही होना है। ये नुकसान का सिलसिला शुरू हुआ है लोकसभा चुनाव के प्रचार के आरंभिक दिनों से, जब कानों कान कानों कान ये खबर फैलाई गई, मैं फैलाई गई शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं, कि योगी जी को हटा दिया जाएगा, बस चुनाव भर हो जाए उनको तुरंत हटा दिया जाएगा। गाजीपुर से गाजियाबाद और बस्ती से बहराइच तक, चौक चौराहे, खेत खलियान तक ये खबर कैसे पहुंची और क्यों उड़ाई गई? और अगर उड़ाई भी गई तो इसका किसी मान्य स्तर से, बड़े स्तर से प्रामाणिक खंडन क्यों नहीं हुआ? फिर जब ये खबर कानों कान तैर रही थी उत्तर प्रदेश क्या पूरे देश में, तो इस पर एक और मजबूती देने का काम किया अरविंद केजरीवाल ने। वो जब तिहाड़ से पहले बाहर आए पेरोल पर, जमानत, अंतरिम जमानत पर, तो उन्होंने सबसे पहला सदवचन ही ये उच्चारित किया कि लोकसभा चुनाव के नतीजों के दो महीने के भीतर योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री पद से हटा दिए जाएंगे। अब भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा ने जब इसका खंडन किया तो कौन सी तारीख चुनी गई? एक जून की का मध्याह्न के बाद का समय, यानी जब आखिरी चरण का मतदान लगभग हो चुका था। तो नड्डा जी ने कहा कि ये अफवाह है, मैं इसका खंडन करता हूं, कोई नहीं हटा रहा योगी जी को, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
जो बात आज मतदान के बाद कही गई, मतदान के बीच में क्यों नहीं कही गई? खैर, भाजपा को जितना नुकसान होना चाहिए था इस कानाफूसी से उतना हो गया। इस नुकसान को रोका जा सकता था अगर प्रामाणिक खंडन आ जाता, जैसा कि प्रामाणिक खंडन नरेंद्र मोदी जी के संदर्भ में आया। कहा गया कि भाई मोदी जी खुद प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे, अमित शाह बनेंगे। इसका खंडन 30 मिनट के भीतर तीन बड़े लोगों ने, अमित शाह जी ने, राजनाथ जी ने, नड्डा जी ने, तीनों ने एक साथ खटाखट ट्वीट ठोका। लेकिन वैसा योगी जी के संदर्भ में नहीं हुआ, वहां से बड़ा नुकसान हुआ। और उसके बाद जब से लोकसभा चुनाव का नतीजा आया है, तब से ये जो एक वायुमंडल बनाया जा रहा है, एक जो नैरेटिव सेट किया जा रहा है कि कुछ बड़ा होने वाला है, बड़ा परिवर्तन होगा, योगी जी हटा दिए जाएंगे, कोई कह रहा ये बन जाएंगे, कोई कह रहा वो बन जाएंगे। इस अस्थिरता की स्थिति ने, इस अनिश्चितता की स्थिति ने भारतीय जनता पार्टी के लिए नुकसान का दरवाजा खोल दिया, ये तय जान लीजिए। इस तर्क में ना भी हम जाएं कि कौन जीतेगा कौन हारेगा, फिर भी ये बात बिल्कुल सच है कि पार्टी के स्तर पर भाजपा को सिर्फ और सिर्फ नुकसान ही नुकसान है इस सारे विवाद में, इस सारी कवायद में। विधायक, पूर्व विधायक, वर्तमान विधायक, पूर्व मंत्री, पूर्व सांसद ढूंढे जा रहे हैं, खोजे जा रहे हैं कि आओ भाई कुछ बोलो ऐसा जिससे सरकार पर प्रश्न चिन्ह खड़ा हो, योगी सरकार पर। बताइए, सरकार भी भाजपा की और बोलने वाले भी भाजपा के हैं तकनीकी तौर पर, और नुकसान भी भाजपा ही का। ये स्थिति उत्तर प्रदेश में बन गई। जो लोग बोल रहे हैं उनको पता नहीं इस बात का इल्म है कि नहीं है कि अभी उपचुनाव में और उसके बाद विधानसभा चुनाव में उनके बोले हुए ये वचन विपक्ष के अस्त्र होंगे, शस्त्र होंगे। जो अभी छोटे मोटे नेताओं से बुलवाया जा रहा है कि हाँ जी हमको भी जान का खतरा है, कोई कह रहा है जी हमको भी ऐसा है, वो पुलिस ने ऐसा किया और हमारी कहीं सुनी नहीं जा रही है और भ्रष्टाचार बहुत है, और इस तरह की जो बातें कही जा रही हैं, ये बातें विपक्ष के हाथ का औजार होंगी, हथियार होंगी, ये तय है। इसीलिए समाजवादी पार्टी भाजपा के आंगन में इस धमा चौकड़ी के कारण फिर और प्रोएक्टिव मूड में आ गई और akhilesh yadav तंज कसने का और मजा लेने का कोई अवसर चूक नहीं रहे, इसलिए उन्होंने कह दिया कि सौ लाओ सरकार बनाओ, बोले ओपन ऑफर, मानसून ऑफर, आ जाओ। और ये ऑफर वो पहली बार नहीं दे रहे, वो पहले भी केशव मौर्य को ये ऑफर दे चुके हैं। एक बार तो टीवी चैनल पर ही उन्होंने ऑफर दे दिया था कि मौर्य जी के पास सौ विधायक हों तो आ जाए, हम बनवा देंगे सरकार। मानसून सत्र भी आने वाला है उत्तर प्रदेश विधानसभा का। तो मसला ये कि भारतीय जनता पार्टी का जो कोर वोटर है, जो राष्ट्रवाद से, राष्ट्रीयता से, हिंदुत्व से, सनातन से, काशी मथुरा और अयोध्या से मन से जुड़ता है और इसी कारण भाजपा से जुड़ता है, वो हतप्रभ है, भौचक है, असहज है। वो समझ ही नहीं पा रहा कि ये हो क्या रहा है पार्टी में और क्यों हो रहा है। इस तरह का युद्ध पार्टी के लिए अशुभ संकेत लाता है। ये सामान्य कार्यकर्ता की धारणा यही है, जो गुटों में नहीं बटा, जो केवल भाजपा का कार्यकर्ता है, जो केवल संघ का स्वयंसेवक है, उसको यही लग रहा है। जो नेताओं के कार्यकर्ता हैं, व्यक्तियों के कार्यकर्ता हैं, उनकी बात छोड़ दीजिए, वो तो अपने जिसके कार्यकर्ता हैं उसकी जिंदाबाद है तो वो ठीक है, उसका जिंदाबाद नहीं है तो उनको नाराजगी है। लेकिन जो जिनकी निष्ठा दल में है, व्यक्ति में नहीं, वो लोग हतप्रभ हैं इस वक्त। उत्तर प्रदेश ने देश भर में, और देश भर से ये प्रतिक्रिया आ रही है कि देश के सबसे बड़े सूबे में क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है। ये जाहिर सी बात है कि योगी आदित्यनाथ और कल्याण सिंह जनसंघ से लेके अब तक भाजपा की यात्रा जो है, राजनीतिक यात्रा, उसमें उत्तर प्रदेश में संगठन ने दो ही बड़े चेहरे स्थापित किए जो अपने बलबूते पार्टी को सरकार में लाए। कल्याण सिंह जी लाए एक बार 222 विधानसभा सीटें जितवाकर, और 2022 में योगी आदित्यनाथ लाए। 17 में वो मुख्यमंत्री नहीं थे, के दावेदार के रूप में चिन्हित नहीं थे, इसलिए मैंने 17 का उल्लेख नहीं किया। लेकिन 22 में उन्हीं के चेहरे पर चुनाव हुआ और वो पार्टी को जिता कर लाए। ये सौभाग्य, ये स्थिति, ये हैसियत जनसंघ से लेके आज तक भाजपा में इतने वर्षों, दशकों की राजनीतिक यात्रा में उत्तर प्रदेश की भूमि पर सिर्फ दो ही नेता जन्मे, कल्याण सिंह और योगी आदित्यनाथ। बाकी बड़े नेता बहुत हुए बड़े, लेकिन ऐसा करिश्मा कोई नहीं कर पाया कि उसके चेहरे पर उत्तर प्रदेश में सरकार हो गई। न जनसंघ के समय कोई कर पाया, न भाजपा के समय कर पाया। सिर्फ दो नेता करा, कर पाए ये करिश्मा, कल्याण सिंह और आदित्य, योगी आदित्यनाथ। मुझे वो भी स्मरण है कि जब कल्याण सिंह के समय में कल्याण सिंह को घेरने की कोशिशें होती थीं, और तमाम वो लोग उन कल्याण सिंह को घेरने की कोशिश करते थे जिनके पास जनाधार के नाम पर कुछ नहीं होता था। और बाद का समय ये सिद्ध कर गया कि जितने लोग कल्याण सिंह के मुख्यमंत्री रहते हुए उनके विरुद्ध थे पार्टी के भीतर, वो कल्याण सिंह के मुख्य उससे हटने के बाद वो लोग भाजपा को कहीं भी कोई उल्लेखनीय उपलब्धि हासिल नहीं करा पाए उत्तर प्रदेश में। मैं नामों में नहीं जाता, लेकिन आप देख लीजिए जितने भी लोग थे, आप स्मरण करिए उस समय, उनमें से किसी ने भारतीय जनता पार्टी को कोई उल्लेखनीय कि भाई ठीक है उत्तर प्रदेश में उन्होंने सरकार बनवा दी, ऐसा तो नहीं ना। तो ये जो एक भाव है कि दो ही ऐसे लोग हुए जिनके चेहरे पर सरकार आई, और वैसे ही जनसंघ से लेके आज तक भाजपा में राष्ट्रीय स्तर पर दो ही चेहरे, अटल बिहारी वाजपेयी और नरेंद्र मोदी, जिनके चेहरे पर देश ने विश्वास किया। वैसे ही जैसे राष्ट्रीय स्तर पर अटल जी और मोदी जी, वैसे ही उत्तर प्रदेश के स्तर में भाजपा, जनसंघ से भाजपा तक कल्याण सिंह और योगी आदित्यनाथ। ना राष्ट्रीय स्तर पर कोई तीसरा नाम है, ना उत्तर प्रदेश के स्तर पर कोई तीसरा नाम है। अब इस परिस्थिति में भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने स्वयं को खुद फंसा लिया, जहां पर हर तरफ टकराव दिख रहा है और एक दूसरे से अकाउंट सेटल करने में, स्कोर सेटल करने की ललक में वो सब भी बोला जा रहा है जो नहीं बोलना चाहिए पार्टी के अनुशासन के दायरे में रहने वाले लोगों को। तो कुल मिलाकर लब्बो लुबाब ये कि किस नेता का नफा और किस नेता का नुकसान, इसको छोड़ दीजिए। एक इसमें तो संशय है किसका होगा नफा किसका नुकसान, नहीं कह सकते, लेकिन ये तय है कि इस पूरी जंग में, इस पूरे छाया युद्ध में भारतीय जनता पार्टी का नुकसान तय है। नमस्कार।